हेलो नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है NCERT क्लासेस में। मैं अशोक वर्मा आप सभी का हार्दिक स्वागत व अभिनंदन करता हूँ। आज की क्लास में हम सभी देखने वाले हैं top twenty five question. Okay, आइए फर्स्ट क्वेश्चन में क्या कहता है। फर्स्ट क्वेश्चन हमारा है, फटाफट हम देखते हैं। पहला हमारा क्वेश्चन है, प्रकाश के परावर्तन के नियम। कितने नियम है प्रकाश के परावर्तन के? दो नियम है। ओके, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा दो नियम है। सेकंड क्वेश्चन में क्या बोला गया है, प्रकाश के परावर्तन के नियमानुसार तो प्रकाश का जो परावर्तन होता है, परावर्तन क्या होता है, जब भी प्रकाश किसी समतल दर्पण पे आपतित होता है तो वह जिस एंगल से आपतित होता है उसी एंगल से भी क्या हो जाता है, परावर्तित हो जाता है। तो यहाँ पे जो इंसिडेंट एंगल होता है और जो रिफ्लेक्टिव एंगल होता है हमारा, I sine I equal to sine R, okay, ये बराबर होता है। यानी कि परावर्तन और सॉरी अपवर्तन कोण और परावर्तन कोण जो है दोनों कैसे होते हैं, सेम होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं, question number third. Question number third में क्या है, बोला गया है समतल दर्पण द्वारा बनाए बना प्रतिबिंब सम आ, तो समतल दर्पण पर बना प्रतिबिंब कैसा होता है, सीधा और आभासी होता है। क्लियर है? ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, उसमें बोला गया है, क्वेश्चन नंबर फोर में क्या है, आधुनिक क्वांटम सिद्धांत के आधार पर प्रकाश को कण और तरंग दोनों प्रकार से इसको डिफाइन किया गया है, कण तथा तरंग के आधार पे। ठीक है, यहाँ तक क्लियर हुआ आपका, तो राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या होती है। जो हमारा समतल दर्पण होता है, ठीक है, गोली दर्पण को हम दो प्रकार से डिवाइड करते हैं, एक तो आपका उत्तल दर्पण और दूसरा अवतल दर्पण। एक हमारा होता है समतल दर्पण। समतल दर्पण की जो वक्रता त्रिज्या होती है वो इन्फिनाइट होती है, कितनी होती है, अनंत होती है, राइट है, तो उत्तर आपका हो जाएगा अनंत। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, परावर्तन के लिए विचलन कोण का मान होगा। ठीक है, तो विचलन कोण इस फार्मूले से हम निकालते हैं, क्या है, एक सौ अस्सी डिग्री माइनस टू, ये हमारा इंसिडेंट एंगल है। ओके, तो उसको इस प्रकार से हम इस निकाल सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या बोला गया है, यदि प्रकाश का आपतन कोण कितना हो, 90 डिग्री हो, तो प्रकाश के परावर्तन के लिए विचलन कोण क्या होगा। यदि 90 डिग्री पे रहता है तो विचलन कोण वहाँ पे फिर दिखाई नहीं देता है, ठीक, इसलिए क्या हो जाएगा, जीरो डिग्री एंगल हो जाएगा। ये सब थ्योरी में आपको पढ़ाया जा चुका है, इसलिए मैं यहाँ पे डिस्कशन सॉरी मैं ज़्यादा डिस्कस नहीं कर रहा हूँ आप लोगों के लिए, बस केवल आंसर ही फटाफट बता रहा हूँ। अगला क्वेश्चन है, किसी दर्पण की फोकस दूरी वक्रता त्रिज्या की कितनी होती है, आधी होती है। ओके, जो हमारी जो रेडियस होती है वो फोकस दूरी की क्या होती है, आधी होती है, वन बाई टू होती है, राइट। समझ में आ रहा है आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, सोलर कुकर में कौन सा दर्पण उपयोग में होता है? तो सोलर कुकर में हम दर्पण, अवतल दर्पण का उपयोग करते हैं। तो सोलर कुकर में क्या किया जाता है, इस प्रकार से जो है हमारा ये सोलर कुकर होता है। ओके, यहाँ पे यदि हम कोई बर्तन रखते हैं तो इससे प्रकाश की किरण टकरा करके एक जगह पे केंद्रित हो जाती हैं और इस बर्तन जो भी यहाँ पे रखते हैं वो हीट हो, गर्म हो जाता है। उसमें रखा हुआ पदार्थ हमारा क्या हो जाता है, भोजन जो भी है वो पक जाता है, राइट। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, हजामत बनाने के लिए कौन सा दर्पण उपयोग में लाते हैं? हजामत या दाढ़ी जब हम लोग बनाते हैं तो कौन से दर्पण का उपयोग करते हैं? तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा अवतल दर्पण। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस दर्पण का दृष्टिकोण बड़ा होता है? तो आपको जानकारी होगा कि उत्तल दर्पण का दृष्टिकोण बड़ा होता है। क्लियर है। अगला क्वेश्चन कहता है, प्रतिबिंब की ऊंचाई एवं वस्तु की ऊंचाई के अनुपात को क्या कहते हैं? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसको हम मैग्निफिकेशन, मैग्नीफाइंग पावर भी बोलते हैं या आवर्धन क्षमता भी बोलते हैं, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोली दर्पण की वक्रता त्रिज्या कितनी है? फोर्टी सेंटीमीटर है, तो उसकी फोकस दूरी क्या होगी? अभी आपने देखा जो वक्रता त्रिज्या होती है वह फोकस की आधी होती है, तो कितना हो जाएगा? हाफ हो जाएगा। ओके, सॉरी, यहाँ पे आपको एक मिस्टेक हो गया है, इसको आपको सही करना है। हम आपको बता देते हैं, जो वक्रता त्रिज्या होती है वह सॉरी, जो फोकस दूरी होती है वह वक्रता त्रिज्या की आधी होती है। इसको आइए समझ लेते हैं। तो इसको समझने के लिए आपको, आपको पता है ये हमारा क्या है, दर्पण है। क्लियर है। दर्पण का जो केंद्र होता है उसे हम क्या कहते हैं, त्रिज्या बोलते हैं। उसको हम वक्रता त्रिज्या बोलते हैं। केंद्र से परिधि के जो बीच की दूरी होती है इसे हम क्या बोलते हैं, वक्रता त्रिज्या। तो ये दूरी हमारी क्या हो गई, वक्रता त्रिज्या हो गई, राइट। इसका जो आधा रहता है उसे हम क्या बोलते हैं, फोकस। तो वक्रता त्रिज्या क्या हो जाएगी हमारी, ठीक है, तो वक्रता त्रिज्या हमारी हो जाएगी, सॉरी, जो फोकस है, फोकस दूरी जो होती वह क्या होती, वक्रता त्रिज्या की आधी होती। ये हमारा फार्मूला होता है, राइट। समझ में आ गया आपको। तो इस प्रकार से इसको हम हल करके हल करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा ट्वेंटी। बैक करके आप वहाँ से उसको देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, उत्तल दर्पण में किस प्रकार का प्रतिबिंब बनता है? तो उत्तल दर्पण की बात करते हैं तो उत्तल दर्पण में जितने भी प्रतिबिंब बनते हैं सभी कैसे बनते हैं, सीधा बनता है, केवल एक प्रतिबिंब को छोड़ करके आभासी और सीधा बनता है। ये सब आपको पढ़ाया जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिएगा, दर्पण की चौड़ाई को दर्पण का कहा जाता है, इसका द्वारक बोलते हैं। क्या बोलते हैं उसको हम, द्वारक बोलते हैं, राइट।
अगला क्वेश्चन क्या है, मोटर गाड़ी के चालक के सामने लगा रहता है। ठीक, तो यहाँ सामने की बात की जाए, की जा रही है, यानी कि जो आपका जो साइड में जो शीशे लगे जिससे हम बैक साइड देखते हैं वो किस से बने होते हैं, तो वहाँ पे जो है उत्तल दर्पण का उपयोग किया जाता है, राइट, समझ में आ गया। सामने की जो लाइट होती है उसमें अवतल दर्पण होता है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन क्या कहता है, प्रधान अक्ष के समांतर चलने वाली प्रकाश की किरणें अवतल दर्पण से परावर्तन के बाद मुख्य अक्ष के किस बिंदु से होकर गुजरती हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसकी सभी छह प्रॉपर्टीज हैं जो आपको बताई गई हैं। तो यहाँ पे हो जाएगा फोकस, राइट, आपका आंसर क्या हो जाएगा, फोकस। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, क्वेश्चन नंबर एट्टीन, सूर्य से आने वाला प्रकाश पुंज कैसा होता है। तो सूर्य से जो प्रकाश किरणें आती है वो एक दूसरे वो समांतर किरणें होती हैं, ये तो सभी को पता होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, वास्तविक प्रतिबिंब की प्रकृति कैसी होती है। जो हमारा प्रतिबिंब जो हमारी आंखों पे बनता है वो कैसा होता है, पहले उल्टा बनता है, फिर वो मस्तिष्क में जा कर के वहाँ पे सीधा मस्तिष्क को बताता है। सिनेमा के पर्दे पर किस प्रकार का प्रतिबिंब बनता है, तो प्रतिबिंब वास्तविक बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी धातु को अवतल दर्पण के सामने कहाँ पर रखें कि प्रतिबिंब और वस्तु का आकार समान हो। यदि हम उसे वक्रता केंद्र पे रखते हैं तो वो क्या होगा, प्रतिबिंब और वस्तु दोनों क्या होंगे, समान दूरी पर होंगी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, प्रकाश के किस रंग के लिए तरंग दैर्घ्य अधिकतम होती है। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, लाल के लिए सबसे अधिकतम होती है और जो हमारा बैंगनी होता है उसके लिए सबसे कम होती है। ओके, तो यहाँ पे अगला क्वेश्चन भी आ गया, प्रकाश के लिए किस रंग की तरंग दैर्घ्य न्यूनतम होती है, तो बैंगनी के लिए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, आज का लास्ट सेकेंड क्वेश्चन क्या कहता है, निर्वात में प्रकाश का वेग होता है। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, सभी लोगों ने पढ़ा होगा, थ्री इंटू टेन की पावर एट मीटर पर सेकेंड। ओके, आज का लास्ट क्वेश्चन, जो हमारा श्वेत प्रकाश होता है उसमें कितने रंग होते हैं, टोटल सात होते हैं। इसे हम क्या बोलते हैं, VIBGYOR, VIBGYOR. Okay, violet, indigo, blue, yellow, sorry green, yellow, orange और रेड। ठीक है, तो इसको पढ़, पढ़ते कैसे हम लोग, तो इसको हम पढ़ते हैं ऐसे, विबग्योर। ओके, तो I hope आप सभी को ये टॉप ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन समझ में आए होंगे और इसी प्रकार से आपके लिए हम लेते आत-, लेके आते रहेंगे टॉप ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन, जो कि आपकी परीक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। और आपको बताना चाहते हैं जो भी साथी हमारे चैनल पर नए हैं वह चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने साथियों पास शेयर करें और वीडियो को लाइक करें और दोस्तों के पास शेयर करें जिससे कि उनको भी इस क्लास का नोटिफिकेशन प्राप्त हो सके। ओके, तो इस क्लास को यहीं पे समाप्त करते हैं, मिलते हैं फिर किसी क्लास में। यदि आपको कहीं कोई डाउट है तो आप कमेंट करके कमेंट सेक्शन में हमसे पूछ सकते हैं। ओके, चलिए क्लास को समाप्त करते हैं। जय हिंद, जय।